सविरे सविरे जैसे एसिरिटी, गैस, गैस्ट्राइटेस, पेट का फूलना, अफारा, खाना पचना नहीं तो फिर खाना सरीर में लगा भी नहीं जिसकी वज़े से सरीर में बढ़ती हुई कमजोरियां, गठता हुआ वजन, मोशन पांस एक बार में नहीं हो पा रहा है, एनस पे भारीपन है, सीने में भारीपन और सिर में भारीपन है वजन लगातार कम होता जा रहा है, और सुगर भी है, अब इसको मैनेज करने के लिए आपके तीन चीजों पर फोकस करना है एक तो morning routine, morning routine हर बिमारी में सबसे दादा आवश्यक होता है, कि आप सवेरे जगते ही जब तक आप अपना morning routine पूरा नहीं कर लेते हैं सरीर के लिए कुछ आवश्यक नियम जो है, सरीर की पूरे दिन की तईयारी जो है वो सवेरे सवेरे से चालू हो जाती है तो सवेरे का लगवग देड़ घंटे का टाइम आपको अपने ले निकाल देना है उस टाइम में अपने को morning routine का follow up करना है सबसे पहले वो दूसरे नमबर पर कुछ खाने पीने का ध्यान रखना है और तीसरे नमबर पर कुछ व्यायाम और प्राकरतिक चिकिसा तो इन चीड़ों में व्यायाम सवेरे का तो हम morning routine में ही ले लेंगे साम को भोजन के बाद टेहलने का ध्यान रखेंगे और प्राकरतिक चिकिसा इसी में आ जाएगे तो तीन चीड़े है सबसे पहले morning routine आपका इस gastritis के साथ में जो diabetes है उसमें कैसा होना चाहिए तो सवेरे आप जल्दी जागें ठीक है जैसे ही जागें जागते ही कोसिस करें कम से कम तीन से चार ग्लास साधा पानी पियेंगे ये ध्यान रखना है जनरली लोग क्या कर रहे है कि पानी को गरम करके पी ले रहे है अब अगर गरम पानी पिया जाएगा तो पेट में गर्मी जाएगी पहले से ही पेट में गर्मी है तो गरम पानी का उपयोग नहीं करना है पहली चीज जो ध्यान में रखनी है दूसरी चीज पानी पी करके 10 मिनट रुकना जरूर है पानी पी के तुरंत motion नहीं जाना है ये ध्यान में रखना है तीसरी चीज, motion जब जा रहे हैं तो motion जाते समय जोर नहीं लगाया जाएगा motion pass करने में ये आपके morning routine में तीन चीज़ है जो विसेश आपको motion जाने के पहले तक में follow करना है अब motion जाने के बाद मंजन कर लिया वापस आके हाथ मुद होया मंजन कर लिया उसके बाद जो acidity है या gut की motility कमजोर पड़ रही है आतों की चाल कमजोर पड़ रही है उसमें आप एक process होता है oil pulling oil pulling का मतलब होता है एक चमज सरसों का तेल मुँ में भरा और जोर से मुँ में चलाया जितना जोर से चलाएंगे उतना अच्छा रहेगा oil pulling oil pulling करने के बाद 10 minute के बाद तेल को थूख दिया फिर सादे पानी से कुले गरारे कर लिये उसके बाद एक process होता है नश्य नश्य मतलब नाक में गाय का घी की ये जरूर डालना है और इसके बाद फिर अब हम सौफ का पानी लेंगे क्योंकि हम वैसे आवला मिश्री ले सकते थे गेस्राइटिस में बहुत अच्छा रहता लेकिन अपने को सुगर है मिश्री नहीं ले सकते और अपके लावलाव लेते हो तो फिर असरिती करेगा वो इसलिए सौफ का पानी लेंगे एक चम्मत सौफ का पाउडर एक गलास पानी में घोलके सवेरे सवेरे नश्य करने के बाद ले लिया और उसके बाद फिर हम व्यायाम करेंगे तो जिनको एसिरिटी है साथ में सुगर है उनके लिए ये है कि वो व्यायाम करने के पहले सौफ का पानी ले लेगे तेक है उसके बाद फिर व्यायाम में मुह में पानी भरके टहलना मुह में पानी भरकर टहलना क् क्योंकि मुँ में पानी अगर रहेगा तो हम ना तो मुँ से सांस भर पाएंगे और ना मुँ से बोल पाएंगे और टहलने का फाइदा तभी मिलता है जब हम ना तो मुँ से सांस भरें ना मुँ से बोलें तो मुँ से सांस नहीं भरेंगे के टहलना चाबू कर देंगे 40 मिनट टहलना है यह पेट और डाइबोटीज दौन के लिए बहुत बहतरी नुपाय माना जाएगा इसको करने के बाद अपन राजारानियासन करेंगे मरकट आसन यह आपके लिए कमर रीड गर्दन हिप जॉइंट पेट और साथ में सुगर सब के लिए इसको करने के बाद अनलोम विलोम प्रानायाम करेंगे लगभग पांच मिनट नाड़ी सोधन वाला और फिर डीप ब्रीधिंग करेंगे कम से कम सौ बार इस डीप ब्रीधिंग में स्वस्तन बहुत धीमा रखना है जोर से सांस नहीं भरना है जोर से भरवी लिए हरत जोर से छोड़ना तो कता ही नहीं है तो थीरी धीरी खोड़ें चिर फिर पूरा हो जाए तो ब्रामरी प्रानायाम करेंगे ऑन जोर के संवारे के समान बुञण करने वालद और उसके बाद सऴासन करके पूरे प्रोसेज को एंडर करें इस पूरे में अगर हो रहा है और देड़ घंटे का टाइम निकाल करके अगर आपकी सुगर और आपका पेट ठीक हो जा रहा है तो यह बहुत बुरा सौधा नहीं है बहुत अच्छा है लेकिन जो लोग यह चाहें कि हम तो इतना भी नहीं करेंगे हम तो करी नहीं सकते तो भई बहुत मु लवी नहीं निकल रहा है तो इसका विसेश ध्यान रखना यह मौनिंग रूटीन हो गया अब आपका पूरे दिन का रूटीन के रूटीन में आप पूरे दिन में कम से कम 10-11 ग्लास पानी पीएंगे अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि प्यास ही नहीं लगती पानी कैसे पी हैं गर्मी लगी नहीं पा रही आपको आप जो खाना खा रहे हैं वो चली नहीं पा रहा तो फिर प्यास भी नहीं लग रही थोड़ा व्यायाम करो देखें कैसे प्यास नहीं लगते हैं जैसे ही पुसीना निकालोगे प्यास लगना चालो हो जाए अब पूरे दिन एसी मे बिना काम के फिर पूरे सवेरे साम कतई व्यायां भी नहीं तो प्यास लगना तो एक विमारी है प्यास नहीं लग रही वो भी और वो प्यास नहीं लगना एक विमारी अगर है तो उस विमारी को ट्रीट करने के लिए पहले-पहले कुछ दिन के लिए आपको रूटीन बनान तोलेट में मेरे वो तॉलेट बन गुंके निकल यहाँ वो योरिन आता है वो सुगर के पेशेंट्स को बार-बार योरिन आने का जो है ना वो इक और तरीका होता है सुगर दो तरीके की होते डाइविटी इस मैलेटस और अर इस इंसे पिड़स का मतलब होता एड्य वो गुमेगा अच्छे करीके से और वो गुमना चालू होगा तो फिर आपका जो यह जो लगता है कि अभी पानी प्या पांच मिनट में निकल जा रहा है या आदत दीरे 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 करके आपकी नॉमल हो जाएगी कोई लिकत नहीं है ठीक है अब नास्ता जो है वो आपका मज में लोग क्या करते हैं कि डीवेटीज है इसलिए मैथी मिला दो फिर उसमें अजभाईन भी मिला दो फिर उसमें चने-सोयावीन भी मिला दो और फिर डीवेटी के लिए तो ठीक हैं क्योंकि यहां आपका behindrate जितना कम होगा उतना ठीक है लेकिन चुक्य आप डि और मूम मिलाने में भी बहुत ही अच्छा रहेगा अगर मूम को अंकुरित कर दो और अंकुरित करने के बाद उसको अच्छे तरीके से सुखा दो और फिर उसको आप जौर और जौर के साथ में पिसवा के आटा बनवा लो तो उसमें क्या रहेगा कि मूम प्रोटीन हो जाए और सुगर को तो अपन बहुत जल्दी खतम ही कर लेंगे तो सुगर की कहान ही खतम हो जाएगी पूरी ठीक है तो डायरेक्ट अपन जवार का अटा अगर ले रहे हैं तो वह बहुत अच्छा है अपने को उस पर टेंशन नहीं पिल्खुल भी सुगर तो अपन के वह प्रोटीन क्या है कि गैसराइटिस के केज में आप जैसे ही चना खाओगे जैसे ही सोयावी ने या राजमा खाओगे गैसराइट इसे पचेगा यह पेट फूल जाएगा एक्कम से बहुत दिक्कत हो जाईगे तो उसको अपन नहीं मिलाएंगे खाने के साथ में एक ग्लास चाच का या रायते का पतला रायते का उपयोग जरूर करेंगे यह बहुत ध्यान रखने वाली बात है दोपहर और साम के खाने के बीच में आप कोई भी एक फल खालेंगे अब फल क्या हो सकता है जैसे सेव डायवटीज के लिए ठीक है लेकिन सेव गेस्टराइटिस में पीस थोक दो नासपाती खा सकते हैं नाग जो आता है वो खा सकते हैं बाबु गोसा जिसको बोला जाता है वो खा सकते हैं अम्रूद अगर जैसे अभी कुछ समय के बाद अम्रूद चालू हो जाएगा तो बिलकुल पका हुआ अम्रूद होता वह तो बहुत मीठा हो जाता थोड़ा कच्चा अमरूद जो है वो खाया जा सकता है तो उसके बीच जो है ना उनको थोड़ा थूपते जाए नहीं क्योंकि बीच फिर पाचंग तंतर पर भारी हो जाते हैं यह ध्यान रखना है दोपैर के समय यह ले लिया अपने एक वाग और अगर भूख लग रही है दुबारा तो फिर सब्जी उबली हुई रख लो जैसे लौकी टिंडा कद्धू या परवल यह खूब तो रही इसको खूब अबाल के रख लो थोड़ा सैना नमक का अपयोग किया जाए सैना नमक के साथ में उबाल के इसको रख लिया थोड़ी हंदी डली हो थोड़ी ज सबजी आप एक कटोरी खालो जब भी भूख लगे तो वो सुगर के लिए भी ठीक है और वो आपके पेट के लिए भी ठीक है तो वो अच्छा रहेगा साम का खाना जल्दी खाना है और साम के खाने के बाद कम से कम 20 मिनट टहलना है वो धीमी गती से टहलेंगे तेज नहीं ट क्या है कि रात के समय दूद पीना चाहिए तो रात को जैसे कहा जाता है वासरांते पिवेद पया भोजनांते पिवेद बारी वो जनांते पिवेद तक्रम बारी तो जहर होता है अगर आप पानी पीते हैं वोजन के अंत में तो जहर होता है लेकिन वोजनांते पिवेद त अगर सवेरे जक करके कोई पानी पीता है यह तीन नियम अगर कोई कर रहा है तो उसका तुर्फिर रोगों न जायते फिर तीनों दोस उसके सम रहते हैं यह लिखा गया है लेकिन चुकि गेस्राइटिस है इसलिए आपको दूद नहीं लेगा है तो रात को अगर दूद लेत लेते हैं तो बंद कर दीजिए और अगर नहीं लेते हैं तो बहुत उची बात देंगे तो सौफ का पानी अपन रात को लेंगे यह अच्छा रहेगा तो यह हो जाएगा अब सवेरे नास्ते के पहले अगर आपको कुछ ऐसा लगे कि भूख लग रही है आपको कुछ खान चावले में वन इस्टू थ्री इस्टू बन रख लीजे जैसे अगर तीन चम्मच अलुबरा लिया है तो एक चम्मच आवला मिला करके ले लेंगे यह सवेरे सवेरे का आपका व्यायाम करने के बाद का लिए यह अपने को जूस फॉमेट में लिए अच्छा तो जूस अब बादाम और अफरोट पचने में बहुत भारी है पहले से ही पाचंतंत्र की कमजोरी है तो पाचंतंत्र की कमजोरी में अगर अपन भारी खाना खाएंगे तो पूरे पाचंतंत्र को खराब करेगा वो तो पचे गई नहीं उसके बाद जो हम रोटी खाएंगे वो भी को खानी नहीं है अब अंजीर और मुनक्का खास सकते थे लेकिन अगर मन करें कभी ऐसा लगे तो आप मुनक का ढो मुनक के अच्छे तरीके से पानी में धो करके फिर खा सकते हैं वह चल जाएगा यह आप कर खाने का तो ठीक नहीं कर लेते हैं, क्योंकि चने खाओगे, पेट भारी होगा, वो गड़बड हो जाएगा, मामला, इलाज में दो इलाज बहुत आवश्यक हैं, एक तो पेट का गरम ठंडा सेख करके, पेट पर मिट्टी की पट्टी, या मिट्टी की पट्टी अगर नहीं हो पाए, तो गीला कपड़ा, और दूसरा, रात को सोने के पहले कुनगुने पानी में पैर और नाक में गाहिका घी, अगर संभव हो जाए, तो ठंडे पानी में बैठना, ये ठंडा कटी इसनां जिसको बोलते हैं, ये अगर हो जाएगा, तो ये आपकी डाइबोटीज और गैस्राइटिस दोनों में ही बहुत अच्छा काम करेगा, 15 मिनट से 20 मिनट का ये इलाज, अगर संभव हो, हो सकता ह आपका बजन जादा नहीं है, एक प्लास्टिक का टब लिया, उसमें पानी वरके बैठना ही तो है, खाली पेट कभी भी, जब भी आपको ऐसा लगे, पेट खाएगे, तो ये हो जाए, खाने को पीएं, पानी को खाएं, इसको विसेस ध्यान में रखना है, खाने को पीएं कुछ प्रश्न बच रहे हैं आके कि लगभा कबर हो रहे हैं, और तो कबर हो जीदा है कोई बात नहीं, आपके प्रश्न जो भी है उनको आपन ले लेते हैं, आप,